Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Aman Thakur. फ्रेंड्स, आज हम एलआईसी के ऐसे चार प्लान्स की बात करेंगे जो 2024 के बेस्ट सेलर प्लान्स रहे हैं। सभी प्लान्स के अपने अपने फीचर्स हैं, अपनी अपनी यूएसपीज़ हैं, जिनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो की हेल्प से मैं आपको विद एग्जाम्पल इन प्लान्स के बारे में तो बताऊंगी ही, साथ ही साथ आपको इनके फीचर्स के बारे में भी बताया जाएगा, जिसके हेल्प से आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग सुटेबल प्लान चूज़ कर सकते हैं। तो ये प्लान्स हैं जीवन लाभ, जिसका टेबल नंबर है 936, न्यू जीवन आनंद टेबल नंबर है 915, जीवन लक्ष्य जिसका टेबल नंबर है 933 और जीवन उमंग टेबल नंबर है 945। तो चलिए सबसे पहले हम इन प्लान्स के फीचर्स के बारे में बात करेंगे। तो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि जो फीचर्स हैं प्लान्स के वो दिए गए हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जीवन लाभ प्लान की। देखिए, इसका जो यूएसपी है वो है कि ये लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट टर्म है। इसका मतलब होता है कि जो पॉलिसी की टर्म है वो तो ज़्यादा रहती है, पर प्रीमियम हमें कम समय के लिए देना पड़ता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इसमें एंट्री एज जो है वो है आठ से लेकर 59 ईयर्स, मतलब कोई भी बच्चा जिसकी आयु आठ साल है और कोई भी व्यक्ति जो मैक्सिमम 59 ईयर ओल्ड है, तो वो लोग ये मतलब इतनी बड़ी इसमें रेंज दी गई है कि आठ साल से लेकर 59 ईयर तक के व्यक्ति को ये प्लान हम दे सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे मिनिमम सम अश्योर्ड की। तो देखिए, इसमें जो मिनिमम सम अश्योर्ड है वो दो लाख रुपए है और मैक्सिमम जो सम अश्योर्ड है वो आपकी इनकम पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे पॉलिसी टर्म की। तो देखिए, क्योंकि ये एक limited premium payment payment option का प्लान है, तो इसमें जो पॉलिसी टर्म है ना वो 16 साल से लेकर 25 साल तक है। अकॉर्डिंगली तीन ऑप्शंस में ये आ जाता है, तो जो भी आपको सुटेबल है आप वो वाली ऑप्शन जो है वो पॉलिसी टर्म की चूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे सेकेंड प्लान जो है हमारा न्यू जीवन आनंद, ये है टेबल नंबर 915। अब इसमें जो इसका यूएसपी है वो है कि ये endowment plus whole life plan है। इसमें क्या है कि ये जितना आपका जीवन रहेगा पूरा जीवन आपके साथ ये प्लान जो है चलता रहेगा, पूरी लाइफ तक हमारे ये लाइफ लॉन्ग प्लान चलता है। इसमें जो एंट्री एज है वो 18 साल से लेकर 50 साल तक की है, यानी कि कोई भी व्यक्ति जो 18 साल की एज का है और मैक्सिमम 50 साल तक की एज के व्यक्ति को ये प्लान हम दे सकते हैं। मिनिमम सम अश्योर्ड इसमें एक लाख है और मैक्सिमम आपकी इनकम पर डिपेंड करेगा और पॉलिसी की टर्म इसमें 15 साल से लेकर 35 साल तक रहती है। थर्ड प्लान है हमारा जीवन लक्ष्य, जो कि टेबल नंबर है इसका 933। ये एक इनकम बेनिफिट राइडर प्लान है। इसमें एंट्री एज जो है वो 18 साल से 50 साल है, मिनिमम सम अश्योर्ड एक लाख रुपए है और पॉलिसी टर्म इसमें 13 साल से लेकर 25 साल तक की है। और जो फोर्थ प्लान है वो है जीवन उमंग प्लान, रेगुलर गारंटीड इनकम प्लान है ये। जीवन उमंग को आम भाषा में लोग जो है हम इसे पेंशन प्लान भी कह देते हैं, क्योंकि इसमें क्या है, एक फिक्स समय के लिए हमें प्रीमियम भरना होता है और जब वो टर्म हमारी कंप्लीट हो जाती है उसके बाद हमें रेगुलरली पेंशन आनी शुरू हो जाती है, वो भी आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ जो है रिटर्न जो हमें मिलता है आठ परसेंट इसमें इस समय पर मिल रहा है। अब इसमें जो एंट्री एज है वो 90 डेज से लेकर 55 ईयर्स तक है, यानी कि किसी भी 90 दिन के बच्चे से लेकर 55 साल के व्यक्ति तक को ये प्लान दिया जा सकता है। मिनिमम सम अश्योर्ड इसमें दो लाख रुपए है और पॉलिसी टर्म इसमें 15 से 30 साल तक की रहती है। तो देखिए ये जो सारे फीचर्स हैं ये इन चारों प्लान्स को डिस्क्राइब कर रहे हैं। अब इन प्लान्स को हम समझेंगे एक एग्जाम्पल के साथ, जिससे कि आपको और क्लैरिटी आ जाएगी। एग्जाम्पल के लिए स्क्रीन पर आ चुके हैं मिस्टर गौरव, जिनकी एज है थर्टी फाइव, सम अश्योर्ड लिया गया है दस लाख रुपए और ये जो सम अश्योर्ड लिया गया है इसी के साथ साथ डबल एक्सीडेंटल बेनिफिट राइडर, जिसे कि डैब कहा जाता है, वो भी इन्हें दिया गया है। तो चलिए प्लान्स में समझते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जीवन लाभ प्लान अगर इन्हें दिया जाता है तो पॉलिसी टर्म चूज़ की गई है पच्चीस साल, प्रीमियम पेमेंट टर्म है सोलह साल, यानी कि पच्चीस सोलह के टर्म और पीपीटी में ये लिया गया है। एनुअल प्रीमियम इन्हें देना पड़ेगा अड़तालीस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये और जो टोटल प्रीमियम ये पे करेंगे अपने सोलह साल की पीपीटी के दौरान वो होगा सात लाख सत्तावन हज़ार और सात सौ अट्ठाईस रुपये। मेच्योरिटी पे इन्हें मिलेंगे छब्बीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये। चलिए सेकंड प्लान की बात करते हैं, न्यू जीवन आनंद। तो अब देखिए जीवन जो ये न्यू जीवन आनंद है इसमें पॉलिसी टर्म इन्हें दी गई है पच्चीस साल और पीपीटी भी इसमें सेम रहती है पच्चीस साल की ही। एनुअल प्रीमियम जो देना पड़ेगा वो सैंतालीस हज़ार सात सौ चौरासी रुपये देना पड़ेगा और जो टोटल प्रीमियम ये पे करेंगे अपनी पूरी पच्चीस साल की टर्म के दौरान वो है ग्यारह लाख उनहत्तर हज़ार और नौ सौ चार रुपये और मेच्योरिटी पे इन्हें मिलेगा छब्बीस लाख और साथ ही साथ जीवन भर के लिए दस लाख रुपए का रिस्क कवर भी मिलेगा, क्योंकि ये एक endowment plus whole life plan है। नेक्स्ट हम बात करेंगे जीवन लक्ष्य की। तो जीवन लक्ष्य में भी पॉलिसी टर्म पच्चीस साल की दी गई है, प्रीमियम पेमेंट टर्म इसमें है बाईस साल की। एनुअल प्रीमियम पे करना पड़ेगा इसमें पैंतालीस हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये और जो टोटल प्रीमियम पे किया जाएगा पूरी टर्म के दौरान, मतलब बाईस साल की टर्म के दौरान, वो है नौ लाख पचहत्तर हज़ार छः सौ उन्नीस रुपये। और मेच्योरिटी अगर हम बात करें इसमें मेच्योरिटी इन्हें मिलेगी छब्बीस लाख रुपए की। और जो फोर्थ प्लान है जो कि है हमारा जीवन उमंग प्लान, ये एक पेंशन प्लान भी है। तो इसमें देखिए पॉलिसी टर्म ली गई है पच्चीस साल की, प्रीमियम पेमेंट टर्म यानी कि पीपीटी इसमें है पंद्रह साल की। तो एनुअल प्रीमियम बन रहा है बयासी हज़ार और छब्बीस रुपये।
पंद्रह साल की टर्म के दौरान जो ये प्रीमियम पे करेंगे वो है बारह लाख पाँच हज़ार छः सौ छियासठ रुपये। और मेच्योरिटी बेनिफिट की अगर हम बात करें तो देखिए इसमें हमें जब हमारी टर्म कंप्लीट हो जाती है उसके बाद रेगुलरली पेंशन आनी शुरू हो जाती है। तो इसको पूरा लमसम में इसमें कैलकुलेट किया गया है कि सौ साल तक की एज तक इन्हें जो पैसा मिल जाएगा वो होगा पचानवे लाख और सत्तर हज़ार रुपये। तो इस प्रकार हमने देखा कि ये चारों प्लान्स हैं, सभी के अपने अपने अलग अलग फीचर्स हैं और सभी के अकॉर्डिंगली मतलब जैसी जिसकी नीड है उसके हिसाब से हम इन प्लान्स को अकॉर्डिंगली खरीद सकते हैं। मतलब अगर आप चाहते हैं कि आपको हाई रिटर्न वाला प्लान मिले तो उसके लिए जीवन लाभ सुटेबल रहेगा, होल लाइफ चाहिए तो उसके लिए आपको न्यू जीवन आनंद प्लान बढ़िया रहेगा, और अगर आप पेंशन प्लान की आपको आवश्यकता है तो उसके लिए आपको जीवन उमंग सुटेबल रहता है, और अगर आपको हाई रिस्क कवर का प्लान चाहिए तो जीवन लक्ष्य जो है ये आपके लिए सबसे बेटर प्लान रहता है। तो इस तरह आपकी जैसी ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग आप प्लान खरीद सकते हैं। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thanks for watching the video and best of luck.